घर से बाहर निकलते वक्त साथ में गाड़ी के पेपर लेकर चलना बड़ा मुश्किल भरा काम होता है। अब सरकार ने लोगों की इस परेशानी का तोड़ निकाल लिया है। सूचना तकनीक मंत्रालय ने WhatsApp यूजर्स के लिए एक नई सुविधा शुरू की है, जिसका इस्तेमाल कर आप अपने मोबाइल में ही ड्राइविंग लाइसेंस, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट समेत कई documents डाउनलोड कर सकते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Zee Hindustan डिजिटल और आपके साथ मैं हूं राधा बकुत्रा। तो चलिए बगैर देर किए जानते हैं कि इस सुविधा का कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले कुछ पॉइंट्स में समझिए कि documents को डाउनलोड करने का तरीका क्या है। सबसे पहले आपको nine zero one three one five one five one five number पर नमस्ते या हेलो या हाय DigiLocker लिखकर भेजना रहेगा। इसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि DigiLocker अकाउंट एक्सेस करना है या कोविन सर्विसेज एक्सेस करना है। अगर आप DigiLocker को चुनते हैं तो आपसे पूछा जाएगा कि आपके पास में ऑलरेडी अकाउंट है या फिर नहीं। अगर DigiLocker पर पहले से ही अकाउंट बना हुआ है तो अपना आधार नंबर दर्ज करवाना होगा। इसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा जिसे आपको सबमिट करना होगा। इसके बाद आप अपने documents DigiLocker पर अपलोड कर सकते हैं। अगर आपने पहले से अपने documents अपलोड कर रखे हैं तो उन्हें यहीं से डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब बारी उन दस्तावेजों की जिनको आप डाउनलोड करेंगे, लेकिन कैसे? तो आप व्हाट्सएप के जरिए ड्राइविंग लाइसेंस, गाड़ी का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, pancard, CBSE के टेंथ ट्वेल्थ के सर्टिफिकेट और जीवन बीमा के सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो अब आपको इन कागजों को कहीं साथ में लेकर चलने की ज़रूरत नहीं है। आप जब चाहें व्हाट्सएप के जरिए MyGov Helpdesk पर एक मैसेज भेजकर इन दस्तावेजों को मोबाइल फ़ोन पर डाउनलोड कर सकते हैं। ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही कुछ रोचक और अलग खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और जुड़े रहिए Zee Hindustan डिजिटल के साथ।